Get notification on time for regular updation. Click here.
तो देखिए, पहला जो है, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और जो तकरीबन नब्बे परसेंट लोग करते हैं, करते क्या है, वो ऐप्स को यहाँ से क्लीन करना स्टार्ट करते हैं। जो भी रिसेंटली वो यूज़ किए हैं, यहाँ से जाके वो क्लीन करना स्टार्ट करते हैं। उनको ऐसा लगता है कि यहाँ क्लीन करने से मेमोरी उनका सेव होगा और बहुत फास्ट वर्क करेगा, जबकि ये बहुत बड़ा बेवकूफ़ी है, ऐसा कुछ होता नहीं है। ये रैम को, ये एंड्रॉयड वर्जन को, ये एंड्रॉयड जो मोबाइल है, इसको आपसे बेहतर पता है कि क्या करने से क्या चीज़ होता है। रैम खुद ब खुद मैनेज कर लेता है, आपको इसमें अलग से इंजीनियरिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब आप यहाँ से इसको किल कर देते हैं, जब यहाँ से पूरा आप इसको क्लीन कर देते हैं, तब होता क्या है कि आप कोई भी ऐप्स अगर नया तरीके से आप अगर खोलने का चेष्टा करते हैं तो वो कैश मेमोरी को फिर से जनरेट करता है, फिर से लोड करता है, तब खोलता है। मतलब का अगर ये क्लीनिंग्स ऐप अगर आप नहीं करते हैं तो वो जहाँ एक सेकंड में स्टार्ट हो जाता है, वहीं पे अगर आप पूरा क्लीन करने के बाद अगर खोलिएगा, जितना भी ऐप्स है ये सब खोलिएगा, तो आपको हो सकता है दो सेकंड लगे। इसका मतलब मेमोरी जो है आपका मोबाइल का रैम वो खुद मैनेज कर लेता है कि आपको करना क्या है। चलिए जी हाँ, दूसरा ये एंटीवायरस जो ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं। एंटीवायरस एंटीवायरस में ज़्यादातर लोग ये सोचकर यूज़ करते हैं या क्लीनर ये सोचकर यूज़ करते हैं कि वो कंटिन्यू कुछ ना कुछ मोबाइल वगैरह ऐप्स वगैरह जो यूज़ करते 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 तो उनका फ़ोन हैंग होता है। हैंग होता है ज़रूर, लेकिन उसका भी एक उपाय है। लेकिन एक अलग से एप्लीकेशन डाउनलोड करके फिर से क्लीन करना, मतलब वो खुद तो आपके फ़ोन में एक जगह ले लेता है, तो वो कहाँ से क्लीन करेगा? वो आप उसको पर्सनली भी क्लीन कर सकते हो। वही चीज़ क्लीन करता है जो आप मैनुअली करते हैं। जैसे आपका रिसेंटली ऐप्स जो ओपन है उसको क्लीन करता है, आपका जो बैटरी लेवल है डिम कर देता है, इस तरह का ही कुछ काम करता है जो आप अब आराम से पर्सनली यहाँ से सेटिंग्स में जाके भी कर सकते हैं। यहाँ से सेटिंग्स में जाके भी आप स्टोरेज में जाइए या ऐप्स में जाइए, वहाँ पे आप जाकर इसको पर्सनली कर सकते हैं। उसका स्टोरेज में से मान लिया जो भी चीज़ हैंग कर रहा है, जैसे मान लिया आपका व्हाट्सअप हैंग कर रहा है, व्हाट्सअप में आप काम करते करते या यूट्यूब हैंग कर रहा है, तो इसको करना क्या है, यहाँ से जाइए आप यूट्यूब में। यूट्यूब में जाने के बाद देखिए आपको स्टोरेज का एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आप जाके क्लियर डेटा कर दीजिएगा। तो तकरीबन देखिए आपका नाइन्टी एम बी का आसपास लिया हुआ है, तो आप क्लियर डेटा कर दीजिएगा तो आपका जो डेटा है थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा और उसके बाद थोड़ा सा और अच्छा वर्क करेगा। लेकिन आपको कैश क्लियर करने की ज़रूरत नहीं है। मैं यहाँ कैश भी क्लियर कर दिया। कैश क्लियर से एप्लीकेशन खोलने में थोड़ा और ज़्यादा वक्त लगता है या खुद ब खुद मैनेज कर लेता है। तो यही काम आपका एप्लीकेशन करता है और आपका एक जगह वो खुद लेकर बैठे रहता है और कंटिन्यू आपके मोबाइल में बैकग्राउंड में ड्रेनिंग होता रहता है बैटरी, क्योंकि उसके अंदर कंटिन्यू ऐड वगैरह भी आते रहता है। तो ये दूसरा एक चीज़ था। चलिए तीसरा हम लोग देख लेते हैं कि ज़्यादातर एप्लीकेशन हम लोग क्या करते हैं, गूगल वगैरह से सर्च करते हैं। पेड वर्सन को हम लोग फ्री वर्सन में सर्च करने के लिए हम लोग बहुत कोशिश करते हैं। गूगल में जाकर हम लोग सर्च करते हैं कि कौन सा वर्सन क्या है, पेड ऐप्स या फिर फ्री ऐप्स, एपीके ऐप्स। तो एपीके ऐप्स जो होता है वो एंड्रॉयड डिवाइस को ही सपोर्ट करता है। A P K, sorry spelling mistake हो गया। तो यहाँ से अगर हम लोग अनपेड वर्सन, पेड वर्सन या अनपेड वर्सन या फ्री वर्सन अगर हम लोग गूगल से सर्च करके यूज़ करते हैं तो इसमें बहुत सारा बग्स आता आ सकता है, मालवेयर हो सकता है। और जब अपना एप्लीकेशन वगैरह आप ब्राउज़र से सर्च करते हैं तो ब्राउज़र के ज़रिए वो आप डाउनलोड करते हैं और फिर आपको इंस्टॉल करते हैं, तो एपीके जो है आपका एंड्रॉयड वर्सन जो है वो लिनक्स बेस्ड सर्वर से ही रिलेटेड है, लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड, लेकिन इसमें किसी तरह कोई बग आता नहीं है, कोई एंटीवायरस की ज़रूरत नहीं पड़ता है इसमें। लेकिन फिर भी आप अगर इस तरह से यूज़ करते हैं तो आप आपका एप्लीकेशन चलाने में कुछ ना कुछ परेशानी हो सकता है, क्योंकि वो पेड वर्सन और अनपेड वर्सन में आपको बहुत ही अच्छा तरीके से पता है। जो डेवलपर यूज़ करते हैं वो सिक्योर वे में यूज़ कर सकते हैं और एंड्रॉयड का प्ले स्टोर जो है वो बहुत ही सिक्योर है। वहाँ पर ही तरह तरह के सिक्योरिटी आपको मिलते रहता है कि कौन सा सिक्योरिटी आपको चाहिए और कौन सा सिक्योरिटी आपको फ़ोन के लिए हानिकारक है। तो अननोन सोर्स जो है और एक ऑप्शन, वो अननोन सोर्स से हम लोग ऑन करके बहुत सारा एप्लीकेशन को हम लोग इंस्टॉल कर लेते हैं। तो अननोन सोर्स होता कहाँ है, देखिए यहाँ पर से आप सेटिंग्स में जाइएगा। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना पड़ेगा स्क्रॉल डाउन करके सिक्योर सिक्योरिटी में। तो हमारा मोबाइल में सिक्योरिटी आपका मोबाइल में कुछ और हो सकता है। तो यहाँ पर सिक्योरिटी में जाने के बाद आप देखिएगा कि आपको एक अननोन सोर्स का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से फ़िलहाल हमारा अननोन सोर्स ऑफ है। बहुत सारे लोग मैंने एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए अननोन सोर्स को ऑन करके और यहाँ से यहाँ पर बताता भी है कि यहाँ पर virus attacked by apps from unknown source. तो इस तरह से हमको करना नहीं चाहिए, क्या कि आपको मोबाइल को आपसे ज़्यादा नॉलेज है कि उनको क्या चीज़ उतार लेना चाहिए, क्या चीज़ डाउनलोड कर लेना चाहिए, क्या चीज़ नहीं। तो जो सिक्योर है उसको आप उतारिए। और तीसरा जो है, चौथा या पाँच पचवा चौथा जो है, आप एप्लीकेशन जब इंस्टॉल करते हैं तो आपसे बहुत सारा एप्लीकेशन परमिशन मांगता है, तो वो परमिशन जो है आप आराम से दे देते हैं। तो वो परमिशन वगैरह जो है, देखिए मान लिया यहाँ से अगर क्या क्या एप्लीकेशन को क्या क्या परमिशन है, आप यूसी ब्राउज़र आप अगर यूज़ करते हैं तो उसको जल्द से जल्द इंस्टॉल अनइंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि यूसी ब्राउज़र में आपको कॉन्टैक्ट ये वो तमाम चीज़ ऐसा परमिशन मांगता है जो कि उसको सर्चिंग करने के लिए ज़रूरत नहीं पड़ता है, तो आपसे हर चीज़ का परमिशन मांगता है। तो जैसे मान लिया देखिए यहाँ पे परमिशन हम कैसे चेक करें, कोई भी एप्लीकेशन में आप चले जाइए, एप्लीकेशन जाने के बाद जैसे एम पैसा, यहाँ पर आप परमिशन अगर चेक करिएगा तो यहाँ देखिए ये परमिशन है। परमिशन में देख लीजिए कि contact, location, phone, S M S, storage, ये तमाम परमिशन चलिए जेन्युइन है। कुछ ऐसा एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करिए, उसमें आप देखिए जैसे बहुत सारा फेक एप्लीकेशन होता है, वहाँ पर इसे आप परमिशन अगर देखिएगा तो उसमें ऐसा ऐसा परमिशन मांगेगा जो आपको ज़रूरत नहीं है कि आप दें, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको परमिशन को ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ से परमिशन आप चेक कर सकते हैं आपने कौन कौन एप्लीकेशन को क्या क्या फालतू परमिशन दे रखा है, तो यहाँ से आप परमिशन वगैरह भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। एक जो है जो तमाम लोग यूज़ करते हैं बैटरी सेवर। एक तो आपका बैटरी जितने यूज़ करेंगे तो ड्रेन होता ही है, लेकिन आप ऊपर से एक और बैटरी सेवर यूज़ करते हैं, तो बैटरी सेवर यूज़ करने से आपको कोई फ़ायदा नहीं है एक्चुअली। ये आपको क्या करता है, ये रिसेंट एप्लीकेशन को क्लियर करने का काम करता है, ठीक है, और कुछ स्टोरेज में से डेटा को इरेज करता है, ठीक है, और खुद अपने कई सारा एड्स चलाता है आपके मोबाइल पे। तो इससे आपका एप्लीकेशन जो ऑलरेडी इसमें इंस्टॉल है उससे ज़्यादा मेरे ख्याल से ये बैटरी सेवर जो है, जो दावा करते हैं कि हम बैटरी सेव करेंगे, जबकि ये बहुत बड़ा हम लोग बेवकूफ़ी करते हैं इसको इंस्टॉल करते हैं। कोई बैटरी सेवर और कोई एंटीवायरस आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। ये रैम को आपको खुद पता है, एंड्रॉयड डिवाइस को खुद पता है, जो डेवलपर डेवलप किए हैं उनको खुद पता है कि आपके मोबाइल में क्या क्या चीज़ का ताकत है और क्या क्या चीज़ ये अडप्ट कर सकता है, तो ये खुद मैनेज कर लेता है, आपको अलग से मैनेज करने की ज़रूरत नहीं है। और एक सजेशन कि आप लोग बीच बीच में कि मोबाइल को रीस्टार्ट करते रहिए, ताकि जो भी आप कैश मेमोरी या जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल और अनइंस्टॉल किए हैं तो ये आपका कैश मेमोरी फिर से जब रिबूट होता है तो रीसेट हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आप बीच बीच में करिए, पंद्रह बीस रोज़ में एक बार कर सकते हैं आप अपना मोबाइल को। इससे आपका बैटरी का कैपेसिटी भी पता चलता है। तो इसलिए आप अपने मोबाइल को बीच बीच में रिस्टार्ट कर दीजिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए हमारे चैनल में विजिट करें और तमाम जितना भी अपडेशन है उसको आप फॉलो करिए। बहुत सारा सीरीज भी है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखें। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं। स्क्रीन में दिए गए वीडियो को आप क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं और स्क्रीन पर ही हमारा चैनल का लोगो है, उस पर आप क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं।